ACL tear, anterior cruciate ligament tear हो जाने पे क्या एक्सरसाइजेस करनी चाहिए, एक्सरसाइजेस फॉर ACL injury, आज का ये टॉपिक है हमारा, इसको ध्यान से देखिएगा। ये एक्सरसाइज अगर आप करते हैं तो हो सकता है आपको ACL surgery कराने की भी ज़रूरत ना पड़े और आप केवल एक्सरसाइजेस से ही बिल्कुल ठीक हो जाएं। इस वीडियो को ध्यान से देखिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर नीरज श्रीवास्तव। मैं एक आर्थ्रोस्कोपी और स्पोर्ट्स इंजरी सर्जन हूं और स्कोपी क्लिनिक वाराणसी में प्रैक्टिस करता हूं और वहां का डायरेक्टर हूं। जैसा कि आप जानते हैं, जो हमारा चैनल है ये स्पोर्ट्स इंजरी रिलेटेड और लिगामेंट रिलेटेड सारे आपकी क्वेरीज को दूर करने के लिए है। तो देखिए, हम जितने लोग भी हैं ना, सभी चाहते हैं कि हमारी जो चोट लगी, जो लिगामेंट की इंजरी हुई, उसको बिना ऑपरेशन के सही कर लें। हर बार तो नहीं संभव होता, बट कई बार ऐसा पॉसिबल है कि इसको हम सच में बिना किसी सर्जरी द्वारा ठीक कर सकते हैं। और अगर नहीं भी कर सकते हैं तो कम से कम इन एक्सरसाइजेस को करके एक बार कोशिश जरूर कर सकते हैं। और अगर आपका ये पूरी तरीके से ठीक नहीं भी हुआ तो एटलीस्ट आपके घुटने का जो ऑपरेशन के पहले की तैयारी होती है ना, जो प्रीहैब हमने पुराने वीडियोस में भी बताया है, एटलीस्ट उसमें मदद करेगा। तो कोई भी नुकसान नहीं है ACL tear के बाद कुछ एक्सरसाइजेस करके देखने में। और हम जैसे पहले भी हमारे जो वीडियोस हैं कि ACL को बिना सर्जरी के कैसे ठीक करें, जिसके कि हमारे दो वीडियोस हैं, दोनों का लिंक हम इस डिस्क्रिप्शन में डाल देते हैं, तो उसको भी आप देख सकते हैं, उसमें पूरा कुछ आपको बताया जाएगा। तो देखिए, एक पहला पॉइंट ये होता है कि आखिर कौन से ऐसे ACL tears हैं जो कि बिना सर्जरी के सच में ठीक हो सकते हैं। ठीक मतलब ये नहीं होता कि आप सिर्फ चल पाएं, ठीक मतलब होता है कि आप दौड़ भी पाएं और हाई एंड एक्टिविटीज भी कर पाएं, है ना। जब आप दौड़ पाएं ACL tear के बाद, तब ये मानते हैं कि ये ठीक हो गया है। वरना नॉर्मल चलने के लिए तो वैसे भी ACL की जरूरत होती ही नहीं है। ACL complete tear में भी आप नॉर्मल चल सकते हैं, बैठ के ऑफिस का काम कर सकते हैं, बाइक चला सकते हैं, कार चला सकते हैं। तो देखिए, आपको जैसे पहले भी बताया गया है कि जो ACL tear होते हैं उसमें जो पार्शियल टीयर कैटेगरी है, पार्शियल मतलब होता है कुछ हिस्सा उसका टूटा है, तो अगर वो पार्शियल टीयर है, जैसे कि 25% या 30% या 50% भी कई बार अगर टूटा है, तो उन ACL tears को हम सही कर सकते हैं एक्सरसाइज या फिजियोथेरेपी द्वारा और ब्रेसेस द्वारा। तो ये जो हमारा वीडियो है ये कंप्लीट आपको ट्रीटमेंट उन्हीं टीयर्स में मिलेगा जिसमें कि पूरा कंप्लीट ACL tear नहीं है। कई बार MRI में यह भी दिखता है कि कंप्लीट एब्सेंस और नॉन विजुअलाइजेशन ऑफ ACL, मतलब कि ACL वहां पर है ही नहीं, वो फट के गल चुका है। तो वैसे केसेस में अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो मे बी अगर आप बहुत लो डिमांड है तो आपको बिना सर्जरी के लाइफ चल सकती है। आपका एज ज़्यादा है या फिर आप बिल्कुल सेडेंटरी बैठ के काम करने वाले हैं, आपको ज़रा भी दौड़ना भागना नहीं है, तब शायद आप ठीक हो सकें, अदरवाइज आपको ज़रूरत पड़ती है सर्जरी की। तो एक डिस्क्लेमर जो मैं इस वीडियो के पहले बोलूँगा, क्योंकि हमारे बहुत से व्यूअर्स को ये होता है डॉक्टर साहब आप तो बोलते हैं कि ACL बिना सर्जरी के ठीक हो सकता है, फिर आप क्यों बोल रहे हैं कि ऑपरेशन करना पड़ेगा? तो मैं ये बोलता हूँ भाई मेरा पूरा वीडियो ध्यान से देखो तो सही, एक बार पूरी बात सुनो तो सही। सिलेक्टेड केस है, देखिए साइंस है, science is not that simple कि हर ACL को सर्जरी चाहिए या हर ACL को सर्जरी नहीं चाहिए। वो चेक करके, पेशेंट प्रोफाइल देख के, उसका MRI देख के, उसकी नीड सब कुछ देख करके तब डिसाइड होता है। इतना सिंपल होता तो फिर ब्लैक एंड व्हाइट में हम लिख देते कि हाँ जी सारे ACLs को बिना सर्जरी से ठीक कर लो, या फिर सारे ACL को केवल सर्जरी से ठीक कर लो, क्योंकि हम बहुत से ऐसे वीडियोस देखते हैं यूट्यूब में जो कि डेफिनेटली स्पोर्ट्स इंजरी सर्जन द्वारा बनाए गए नहीं हैं, कोई नॉर्मल एक्सरसाइज वाले डॉक्टर या फिर किसी और पद्धति के लोगों द्वारा बनाए हुए हैं कि ऑपरेशन की जरूरत नहीं है, हम बस एक्सरसाइज करेंगे और बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो ऐसे फेक वीडियोस तो बिल्कुल मत देखिए। You have to very sure कि जो वीडियो बना रहा है उसको पता है कि ये क्या होता है, उसके पास डिग्री है और वो इन केसेस को डील करता है। तो चलिए अब हम आते हैं कि जो पार्शियल ACL tears हैं उनको हम एक्सरसाइज द्वारा ठीक कैसे कर सकते हैं और कौन सी ऐसी एक्सरसाइजेस हैं। तो देखिए, जब भी आपको चोट लगी और आपका MRI confirm हो गया, आपको पार्शियल ACL tear है, तो सबसे पहले आपको एक ब्रेस पहननी है, जो कि आपको पुराने वीडियो में बताया है। वो ब्रेस क्या करेगा कि आपकी दर्द को कम करेगा, आपको चलने लायक बनाएगा और आपकी ACL के अलावा जो आपके कोलैटरल्स, मतलब कि MCL की कोई चोट या LCL की चोट या जो आपका कैप्सूल, जो आपकी झिल्ली है, जो खोल है आपकी घुटने की, उसमें भी जो चोट होती है उसको भरने में हेल्प करता है, उसकी हीलिंग में मदद करता है। इससे क्या होता है कि कई बार आपके पार्शियल टीयर में शुरुआत में जो लचक आ रही थी वो एक महीना ब्रेस पहनने से आपकी लचक आनी बंद हो जाती है। तो ब्रेस एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ब्रेस को जरा भी अंडर एस्टिमेट इनिशियल स्टेज में नहीं करना है। अपने घुटने में आपको आइसिंग करनी है जिससे कि आपका इन्फ्लेमेशन कम होगा, सूजन कम होगा और आप एक्सरसाइज लायक हो पाएंगे। अब आते हैं मेन टॉपिक पे कि कौन कौन से एक्सरसाइजेज हैं अपने ACL को बिना ऑपरेशन के द्वारा ठीक करने की। तो जो सबसे पहली एक्सरसाइज जो कि हमारे सारे वीडियोस में हम बताते हैं, जो आपके घुटने के किसी भी दर्द को भी ठीक करती है और अगर आपका ACL भी हुआ है उसको भी आराम देगी, वो आपके घुटने की मसल्स को मजबूत करने की एक्सरसाइज है। उसका नाम है आइसोमेट्रिक नी या आइसोमेट्रिक क्वाड्रिसेप्स एक्सरसाइज। इसको जिस तरीके से वीडियो में दिखाया जा रहा है कि आप लेट जाएं, अपने घुटने के नीचे एक टॉवल का रोल लगाएं और अपने घुटने को दबाएं, उस टॉवल पे को प्रेस करें, 10 तक गिनती गिने और छोड़ें। ऐसे ऐसे 10 बार करें तो 30 बार एक बार में करना है। सुबह दोपहर शाम 3 बार जरूर टाइम देना है। ये हो गई पहली एक्सरसाइज। अब आते हैं दूसरे एक्सरसाइज में। तो दूसरी एक्सरसाइज जो है वो आपको एक बार अपने टेबल के एज पे जाना है, जैसे कि इस वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसका नाम है आइसोमेट्रिक हैमस्ट्रिंग एक्सरसाइज। देखिए, ध्यान ये रहेगा कि जो आपकी हैमस्ट्रिंग मसल, जो आपकी जंघा के पीछे की मसल है ना, ये सिनर्जिस्टिक है आपके ACL ligament के साथ। तो ये वही काम करती है जो कि आपका ACL ligament करता है, आपके घुटने को आगे निकलने से रोकता है। तो उसको मजबूत करने से भी आपका घुटना स्टेबल हो जाता है। तो आप इस तरीके से, जैसे वीडियो में बताया जा रहा है, अपने घुटने के को अपने टेबल के एज पे ले जाएंगे, उसमें फंसा लेंगे, फंसाए फंसाए ही इस तरीके से घुटने को मोड़ेंगे। तो मोड़ने पे वो मुड़ेगा तो है नहीं, because वो फंसा हुआ है, लेकिन आपकी जंघे की मसल टाइट होंगी, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अपने हाथ को लगा के भी आप फील कर सकते हैं कि आपकी जंघे की मसल पीछे की टाइट हो रही है। तो 10 तक गिनती गिनना है और फिर छोड़ना है। ऐसे ऐसे इसको भी 10 बार करना है और कुल 3 सेट 30 बार इसको करके छोड़ना है। इसका नाम है आइसोमेट्रिक हैमस्ट्रिंग एक्सरसाइज। ये दो एक्सरसाइज हो गए। इन दोनों में ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारी आइसोमेट्रिक हैमस्ट्रिंग एक्सरसाइज है ACL को सच में ठीक करने के लिए। अब आती है हमारी तीसरी एक्सरसाइज। इसमें क्या करेंगे, इसका नाम है सिटिंग SLR exercise. इसमें जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने एक टेबल पे या अपनी किसी भी कुर्सी पे जो कि ऊंचाई पर हो उस पर बैठ जाएंगे, अपने पैरों को इस तरीके से सीधा फैलाएंगे, अपने पंजे को ऊपर खींचेंगे, 10 तक की गिनती गिनेंगे, फिर से मोड़ेंगे। इसको भी 10-10 के 3 सेट करना है, सुबह दोपहर शाम, ठीक है। तो 30 बार सुबह, 30 बार दोपहर, 30 बार शाम। इसको सिटिंग SLR कहते हैं। इसके बाद जो हमारी चौथी एक्सरसाइज है वो है प्रोन हैमस्ट्रिंग कर्ल। इसमें क्या करेंगे, आप पेट के बल उल्टा लेट जाएंगे, अपने घुटने में कुछ वजन या वेट बेल्ट या कुछ नहीं मिला तो बालों की पोटली करीब 1 किलो की बांध लेंगे और अपने घुटने को आप पीछे की तरफ मोड़ेंगे, जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है, फिर रोकेंगे, फिर सीधा करेंगे। तो ये हो गया प्रोन हैमस्ट्रिंग कर्ल। ये चार हमारी मुख्य एक्सरसाइजेस हैं। इनको अगर आप जम के करेंगे तो आपको बहुत फायदा होगा। इनमें खास बात क्या है कि जो आपको तीसरी एक्सरसाइज सिटिंग SLR थी, इसमें भी धीरे धीरे आप वजन बांध सकते हैं अपने घुटने में और सीधा कर सकते हैं। ऐसे उल्टा वाला जो एक्सरसाइज है, चौथे नंबर वाला प्रोन हैमस्ट्रिंग कर्ल, उसमें भी अपने वजन को आप 1 किलो की पोटली से बढ़ा के 2 किलो 3 किलो भी कर सकते हैं। तो ये चार एक्सरसाइज को अगर आप जम करके करेंगे कम से कम 1 से 1.5 महीना, तो आपको समझ में आएगा कि आपके घुटने की मजबूती बढ़ रही है और आपकी लचक काफी हद तक कम हो रही है। कई लोगों को पार्शियल टीयर में इतनी एक्सरसाइज अगर आप जम करके 3 से 4 महीने कर लेंगे तो आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी ऑपरेशन की, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। जब इन एक्सरसाइज को करने से आपकी नी की स्टेबिलिटी थोड़ी बढ़ने लग जाए और आपको लगे कि अब आपको और भी अच्छा लग रहा है और आपकी ताकत आ रही है, दर्द कम हो रहा है, तब आप इसके ऊपर की एडवांस लेवल की एक्सरसाइजेस करना शुरू कर सकते हैं। वो एक्सरसाइजेस क्या है, जो पांचवी एक्सरसाइज है वो है बैलेंस बनाने की एक्सरसाइज, जिसको कि बोलते हैं प्रोप्रियोसेप्शन एक्सरसाइज। तो इसको जैसे वीडियो में दिखाया गया है कि अपने आप को एक पैर पे खड़ा करना है, अपने आंखों को पहले खोल करके बाद में अपनी आंखों को बंद करके भी खड़ा हो सकते हैं, फिर एक तकिए पर भी खड़े होकर के अपने बैलेंस को बनाना, अपने हाथों को सीधा करके, ये प्रोप्रियोसेप्शन एक्सरसाइज है। अगर आप ये भी कर पा रहे हैं मतलब अब आपका सच में घुटना बिना किसी ऑपरेशन के सच में सही हो जाएगा, ऐसा आपको उम्मीद करनी चाहिए अगर आप प्रोप्रियोसेप्शन भी कर पा रहे हैं बाकी चारों पांचों एक्सरसाइजेस के साथ में।
अगर ये भी ठीक हो जाता है तो उसके बाद आप जिम में जाइए और जंप करके लेग प्रेस करिए, जो जिम में आप सेमी स्क्वाट जो उठक बैठक करते हैं वो करिए, और क्वाड्रिसेप्स टेबल पे जाके अपनी जंघा मजबूत करने के सारे एक्सरसाइजेस करिए। अगर आप 5 से 6 महीना इन सारे एक्सरसाइज को अच्छे से कर सकते हैं और आपको कोई दिक्कत नहीं आती है तो अब यकीन मानिए आप उसके बाद दौड़ने भी लग जाएंगे, अपना सब कुछ करने लग जाएंगे, आपको ACL surgery की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये एक बार करके देखिए, पार्शियल टीयर्स में ये बहुत ही लाभकारी है और इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। I think सब कुछ हमने कवर किया हुआ है और इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट्स होते हैं इन एक्सरसाइज को करने के बाद भी या फिर कुछ और भी डाउट्स होते हैं तो हमसे कमेंट सेक्शन में लिख करके आप पूछ सकते हैं, उसको रिप्लाई करेंगे, या फिर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं अपने MRI, उसका हम रिप्लाई करेंगे। अपना ख्याल रखिए, अपनी ACL का ख्याल रखिए।